नमस्कार साथियों, मैं अवनीश कुमार शुक्ल स्वागत करता हूं आपका AGRI.THINKERS के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से। दोस्तों आज की ये जो वीडियो है इलेवेंथ agriculture और वे सभी कोर्सेज जिसमें agronomy, उसमें धान की खेती यानी PADDY CULTIVATION पढ़ाई जाती है, उनके लिए ये वीडियो जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। मेनली ये जो इलेवेंथ में कृषि सस्य विज्ञान भाग एक होता है उसमें ये दूसरा चैप्टर आपको देखने को मिलेगा। तो इसकी PADDY CULTIVATION धान की खेती को पूरा आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आपके एग्जाम में इससे बाहर अगर क्वेश्चन आता है तो कहीं भी यानी इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम क्लास को यहाँ पर शुरू करते हैं। देखिए यहाँ अब इससे पहले मैं बता दूं कि गेहूं की खेती यानी व्हीट कल्टीवेशन हमारे चैनल पर ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, उसको आप देख लेंगे इलेवेंथ agriculture वाले। यहाँ पर देखिए वानस्पतिक नाम होता है ओराइजा सेटाइवा और इसकी एक और जाति, इसका एक और जाति होता है ओराइजा ग्लेबेरिमा, ठीक है, वो अफ्रीका में उगाई जाती है, लेकिन यहाँ पे ओराइजा सेटाइवा मेन है तो इसका नाम होता है ओराइजा सेटाइवा। गुणसूत्र संख्या होती है 24 और उत्पत्ति स्थान होता है साउथ ईस्ट एशिया। अब देखिए, अब एक बात इसमें बताऊं कि यहाँ पर जो है आप अंडरलाइन करेंगे दोनों शब्दों के नीचे, क्योंकि ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है द्विनाम पद्धति के अनुसार। अब इसमें अवयव देखिए तो इसमें 70% क्या धान में जो है आपका देखा जाए तो 70% इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक है। प्रोटीन इसमें 7.7% होता है, वसा 2.5% होती है, खनिज यानी मिनरल 1.1% होता है, ठीक है। अब इसमें देखिए जो धान्य फसलें हैं, हमारे अनाज वाली फसलें, सीरियल क्रॉप्स हैं, उनमें दूसरे नंबर पर सबसे ज्यादा प्रोटीन धान में पाई जाती है 7.7% और सबसे ज्यादा पाई जाती है गेहूं में, ठीक है, 9 से 15% प्रोटीन तक गेहूं में पाई जाती है, कहीं कहीं 13% भी मिलेगा, ठीक है, उसकी मालवी वन प्रजाति में पाई जाती है। अब देखिए विश्व में 50% से अधिक आबादी खाद्य के रूप में धान का उपभोग करती है, ठीक है, और एशिया में 90% आबादी धान का सेवन करती है। धान में जो प्रोटीन पाई जाती है उसको कहते हैं ओराइजिन, ठीक है, ये पूछा जाता है, ऐसे ही ध्यान रखेंगे आप, 3 स्टार लगाएंगे। क्षेत्रफल में भारत है, उत्पादन में चीन है और प्रोडक्टिविटी यानी उत्पादकता, इसको पर हेक्टेयर प्रोडक्शन बोलते हैं, उसमें अमेरिका है। और इसकी बुआई का समय ये थोड़ा गलत, इसको आप गलत कर देंगे, ठीक है, क्योंकि धान पे जो है ये खरीफ क्रॉप है तो इसकी ये जो जून जुलाई है ये बुआई करेंगे, ठीक है, अक्टूबर नवंबर ये रबी क्रॉप की होती है तो ये नहीं होगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक मैंने इमेज यहाँ पर इंक्लूड किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर धान जो है यहाँ पर बोरी में भर के रखा जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर भारत में धान का उत्पादन, उत्पाद देखिए विश्व में तो आपने देखा कि उत्पादन में क्षेत्रफल में, जैसे क्षेत्रफल में भारत है, भारत है, उत्पादन में आपका चीन है और उत्पादकता में अमेरिका है, लेकिन भारत में उत्पादन में बंगाल आता है पहले पर, सेकेंड नंबर पर है पंजाब, नहीं पंजाब सेकेंड पे नहीं, पंजाब उत्पादकता में, ठीक है।
धान की प्रोटीन में सबसे अधिक लाइसिन अमीनो एसिड पाई जाती है। धान का एक किलोग्राम शुष्क पदार्थ इसको बनाने के लिए पाँच हजार लीटर पानी की आवश्यकता होती है, जबकि अन्य फसलें जैसे आपकी गेहूँ वगैरह हैं उनमें 500 लीटर। देखिए इसमें 5000 लीटर जल की आवश्यकता होती है एक किलोग्राम शुष्क पदार्थ बनाने के लिए, अन्य फसलों में साढ़े चार सौ से पाँच सौ लीटर ही, ठीक है। अब यहाँ पर धान में छाछठ परसेंट हलिंग परसेंट छाछठ होता है। हलिंग परसेंट मतलब मैं आपको बता दूँ, देखिए इसका मतलब है कि चावल और भूसे का अनुपात, ठीक है। जो चावल यानी इसमें छाछठ परसेंट चावल आपका होगा, दाना होगा, बाकी आपका जो बचा हुआ है चौबीस परसेंट वो आपका यहाँ पर भूसी होगा। अब क्लासिफिकेशन देखिए इसका धान का तो तीन प्रकार का है। भारतीय धान ओराइजा सिटाइवा इंडिका है, जापानी धान ओराइजा, ओराइजा सिटाइवा जापानिका है और इंडोनेशियन धान ओराइजा सिटाइवा जावानिका है, ठीक है। ये ओराइजा सिटाइवा का है और, और यहाँ पर देखिए ओराइजा ग्लेबेरिमा अफ्रीका में उगाई जाती है, ठीक है। देखिए धान की चौबीस जातियां हैं, मैं आपको बता दूं, उनमें दो जातियों की खेती होती है। एक ओराइजा सेटाइवा है जो यहाँ पर मतलब एशिया में उगाई जाती है। एशिया में, भारत में इंडिका, जापान में जापानिका और इंडोनेशिया में जावानिका उगाई जाती है। और ओलाई, ओराइजा ग्लेबेरिमा एक दूसरी जाति है चौबीस जातियों में, तो वो उगाई जाती है अफ्रीका में, ठीक है। और बुआई के समय के अनुसार, ठीक है, तो देखिए अस, अमन, बोरो तीन प्रकार का आपने सुना होगा। तो अस की बुआई होती है मई में, कटाई सितंबर में। अमन की बुआई जून में, कटाई नवंबर में। बोरो की बुआई नवंबर में, कटाई मई में। इसका एक ट्रिक है मजनु सनम, ठीक है, मजनु स यहाँ पर होगा स न म, ठीक है। तो इस ट्रिक का यहाँ पर कैसा उपयोग है वो एक सेकेंड, हाँ देखिए यहाँ पर देखिए म ज नु, ठीक है। तो अ से हो जाए, देखिए म से हो जाएगा मई, ठीक है, ज से हो जाएगा जून और न से हो जाएगा नवंबर। तो ये हो गया बुआई का। कटाई की ट्रिक है स न म, ठीक है, स न म, स से हो जाएगा सितंबर, न से नवंबर, म से मई। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। विश्व में धान खाते हैं साठ परसेंट, ठीक है। और धान की पौधशाला यानी जो उसको नर्सरी है, धान की नर्सरी डालने की दो प्रमुख विधियां हैं, ठीक है। पहली है गीली नर्सरी विधि यानी वेट नर्सरी मेथड, इसमें 1.25 मीटर चौड़ी क्यारियां बनाई जाती हैं, ठीक है। इसमें क्यारियां जो हैं 15 सेंटीमीटर जमीन से उठी हुई होती हैं। फिर है शुष्क नर्सरी विधि यानी ड्राई नर्सरी मेथड, इसको तब किया जाता है जब सिंचाई की जो सुविधा उपलब्ध ना हो। धान की नर्सरी डालने की एक विशेष विधि है जिसको डेपोग मेथड बोलते हैं, आप लोगों ने सुना होगा। यह प्राय आंध्र प्रदेश में अपनाते हैं, इसको आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और यह नर्सरी ग्यारह से चौदह दिन में तैयार होती है। नर्सरी डालने के लिए, इसकी नर्सरी के लिए डेपोक मेथड के लिए 25 से 30 वर्ग मीटर स्थान की आवश्यकता होती है, ठीक है। अब देखिए प्रत्येक वर्ग मीटर में डेढ़ से तीन केजी यानी सवा दो केजी बीज की आवश्यकता होती है। अर्थात इस विधि में जो डिपोक विधि है इसमें 12.3 किलोग्राम बीज पर हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। धान की नर्सरी जो है साढ़े सत्ताईस दिन में तैयार हो जाती है, पच्चीस से तीस दिन है वो मैंने औसत निकाला है। यदि नर्सरी देर में या देर से या लौड़ी मृदाओं में है तो 45 दिन भी ले लेती है। रोपाई के समय जो है एक वर्ग मीटर में 50 हिल होने चाहिए, प्रत्येक हिल में तीन से पाँच पौधे होने चाहिए, ठीक है, इसको आपको ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं करीब, अब मैं आपको एक फैक्ट बताता हूँ जो आपको पढ़ने को मिलेगा। करीब साढ़े छः हजार साल पहले, छः हजार चार सौ साल पहले क्या हुआ था, देखिए अगर छः हजार पाँच सौ यानी साढ़े छः हजार साल पहले, छः हजार पाँच सौ साल पहले अगर एग्जैक्ट बताऊं तो छः हजार चार सौ चौबीस साल पहले ये वही समय था जब धान की खेती शुरू हुई थी, ठीक है। अगर ईसा पूर्व में कन्वर्ट करेंगे तो चौवालीस सौ ईसा पूर्व, चौवालीस सौ बीसीई, ठीक है, धान की खेती जो है वो प्रारंभ हुई थी। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे, ये पूछा भी जाता है। तो धान की खेती कब से यानी साइंटिस्ट का ये अनुमान, वैसे तो एग्जैक्ट ये भी नहीं है, ये भी अनुमान ही है, साइंटिस्ट ने बताया है कि धान की खेती जो है वो चौवालीस सौ ईसा पूर्व यानी करीब 6424 साल पहले जो है वो शुरू हुई थी, ठीक है। जलवायु यानी क्लाइमेट इसका देख लीजिए, धान उष्ण तथा उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र का पौधा है, ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसकी खेती समुद्र तल से 3000 मीटर की ऊंचाई तक की जा सकती है। सॉइल देखिए तो साढ़े छह पीएच वाली मटियार दोमट मृदा चाहिए होती है। धान की खेती के लिए तापमान इकतीस, इक्कीस से पैंतीस डिग्री सेल्सियस, औसत निकालेंगे तो 28 डिग्री सेल्सियस चाहिए। अब प्रजातियां यानी कुछ वैरायटीज देख लीजिए। धान की पहली बौनी प्रजाति टी एन वन यानी ताइचिंग नेटिव वन है, और धान की पहली बौनी और अधिक उत्पादन देने वाली प्रजाति I R eight है, जो पीटा गुड़े डीजी बुजिन के संकरण से निकली है। I R eight एक संकर वैरायटी है, क्रॉस वैरायटी है, जो पीटा इंटू डीजी बुजिन से बनी है, ठीक है। भारत में धान की पहली बौनी तथा अधिक उत्पादन देने वाली प्रजाति जया है। अब देखिए एक बात है कि विश्व का जादुई धान miracle rice of the world, वो बोलते हैं I R eight को, ठीक है, I R eight, इसको विश्व का जादुई धान बोलते हैं। जबकि अपने भारत में मिरेकल राइस ऑफ इंडिया यानी भारत का जादुई धान बोलते हैं जया को, ठीक है। इसको डॉक्टर शास्त्री ने निकाला था, यह ध्यान में रखेंगे। और वैसे आप कंपेरेटिवली देखेंगे तो जया जो है वो I R eight से भी ज्यादा उपज देती है, ठीक है, इस कारण इसको भारत का जादुई धान बोलते हैं। ये देखिए जया, इसको डॉक्टर शास्त्री ने निकाला था। जया बराबर टी एन वन, देखिए जया जो है टी एन वन और टाइप एक सौ इकतालीस के संकरण से निकली है। कुछ सामान्य वैरायटीज देख लीजिए तो गोविंद, जया, पंकज, श्वेता, मगहर, मनहर, अश्वनी, जगन्नाथ, बाला, कावेरी इत्यादि। और क्या क्या है, नरेंद्र अठारह, नरेंद्र एक सौ अस्सी, नरेंद्र संतानवे, प्रसाद, सरजू बावन, पंत चार।
धान की सुगंधित प्रजातियों में पूसा बासमती, पूसा केसर टाइप नौ, टाइप तीन। धान की ऊसर भूमि में बोए वाली प्रजातियों में नरेंद्र ऊसर एक, नरेंद्र ऊसर दो, सोना महेश्वरी। धान की जलमग्न प्रजातियों में, जलमग्न मतलब पहले देखिए 120 सेंटीमीटर से कम पानी चाहने वाली तो उसमें चकिया उनसठ है, जलहरी है, जलप्रिया है। 120 सेंटीमीटर से अधिक पानी चाहने वाली तो उसमें जलमग्न है, मधुका है, ठीक है। अत्यधिक लवण सहिष्णु प्रजातियों में I R eight है और लुनिश्री है। बासमती धान की प्रथम प्रजाति, ठीक है, इसको आप प्रथम सुगंधित प्रजाति है, ये आप यहाँ पर रखेंगे, ठीक है। और पी आर एच टेन है, ठीक है। धान, संकर धान की प्रथम प्रजाति तो सी ओ आर एच वन है। सीधी बुआई के लिए बाला कावेरी यूज करते हैं। अब धान की बीज दर देख लीजिए, छिटकवा नहीं ब्रॉडकास्टिंग ऐसे छीट के बोते हैं हाथ से ही, तो वो सौ के जी पर हेक्टेयर लेता है। ड्रिलिंग एक विधि है तो उससे साठ के जी पड़ता है। संकर जो हाइब्रिड बो रहे हैं तो पंद्रह के जी पड़ेगा, और एस आर आई विधि से बुआई कर रहे हैं तो पाँच से छः के जी पड़ेगा, ठीक है। उर्वरक देखिए तो सामान्यतः 120, 40 और 60 के अनुपात में ये किलोग्राम में है, एनपीके देते हैं। और एसआरआई यानी सिस्टम ऑफ राइस इनिशिएशन में बो रहे हैं तो आपका क्या इसमें होगा, तो 120, 15 और 10 का अनुपात पड़ेगा, ठीक है। अंतरण देखिए तो सामान्यतः 20 गुणे दस सेंटीमीटर, लेकिन एसआरआई में 25 गुणे पच्चीस सेंटीमीटर रखते हैं। धान में यूरिया जिसका सूत्र होता है N H two C O N H two, उसको नाइट्रेट फार्म में दें, कदापि इसको यानी देखिए नाइट्रेट फार्म में कदापि ना दें, अगर देना भी है तो रिड्यूस्ड जोन में दें, ठीक है। धान में नाइट्रोजन को अमोनिकल फॉर्म में ही देना चाहिए, क्योंकि नाइट्रेट रूप में नाइट्रोजन का लीचिंग और डीनाइट्रिफिकेशन होता है, आपने सुना होगा, उसके द्वारा नाइट्रोजन खत्म हो जाता है, केवल 30% ही पौधों को प्राप्त होता है, ठीक है। मृदा में देखिए धान के खेत में, धान के खेत में सतह से 1 से 10 सेंटीमीटर तक ऑक्सीडाइज्ड जोन होता है और 10 सेंटीमीटर के नीचे रिड्यूस्ड जोन होता है। धान में यूरिया देने की उत्तम विधि पैलेट विधि है, ध्यान में रखेंगे। धान में न्यूट्रिएंट्स यूज इफिशियंसी 30 से 40% है, ठीक है। फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर जो धान में लगते हैं, दैहिक विकार, कार्यिकी विकार, तो पहले देखिए खैरा रोग में ना आएगा, नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि ये किसी तत्व जिंक की कमी से होता है और जो किसी तत्व की कमी अधिकता से हो वो आपका आता है किसमें, तो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर में। खैरा जिंक की कमी से होता है, नर्सरी में लगता है, इसके लिए एक हेक्टेयर में दशमलव पाँच परसेंट का जी फोलियर ऑक्सीलेशन कर सकते हैं या जिंक सल्फेट यूज कर लेते हैं। ब्राउनिंग धा, धान में होता है लोहे की कमी से, ठीक है, और अगर वो फूल गो-, गोभी में जाएगा तो वो दूसरा हो जाएगा। इससे प्रतिरोधी प्रजाति है फाल्गुना, ठीक है। और धान में सिलिकॉन की कमी से ड्रूपी विकार हो जाता है, डी आर, ये ड्रूपी है ड्रॉपी नहीं है, D R double O P Y होगा। और इसके लिए बेसिक्स लाइक यूज करते हैं। पडलिंग क्या होता है तो ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए पडलिंग आपका होता है कि धान में पौधरोपण से पहले पानी भरे हुए खेत में पटेला चला देते हैं तो उसकी क्रिया को कहते हैं पडलिंग, ठीक है।
उसको ही पडलिंग कहते हैं, इसको आप ध्यान में रखेंगे। इससे पानी का ह्रास कम होता है और खरपतवार कम होता है। अब देखिए ये है पडलिंग, क्या ये देखिए क्या हो रहा है यहाँ पर, ये आप देख सकते हैं जैसे पूरा खेत में पानी भरा हुआ है और इसमें यहाँ पर ये चलाया जा रहा है पटेला, ठीक है। तो इसी क्रिया को कहते हैं पडलिंग। ये हमने इमेज इसलिए इंक्लूड की थी। अब आगे देखिए वीड कंट्रोल, धान में खरपतवार नियंत्रण देख लीजिए आप। तो इसमें पहले आता है बेंथिनोकार्प, जिसका ये देखिए ट्रेड नेम है, व्यापारिक नाम, मतलब आप इसका केमिकल नेम तो बेंथिनोकार्प है, लेकिन दुकान पर इस नाम से नहीं मिलेगा, वहां पर मिलेगा सैटर्न नाम से, ठीक है। दो के जी पर हेक्टेयर यूज कर सकते हैं। प्रोपेनिल, इसका व्यापारिक नाम है स्टैम्प, इसको तीन के जी पर हेक्टेयर यूज कर सकते हैं। मचेटी, इसका नाम है ब्यूटाक्लोर, इसको जो है ढाई के जी यूज कर सकते हैं। एनिलोफास, ये बुआई के पहले बुआई के बाद दोनों यूज कर सकते हैं। धान के प्रमुख कीट तथा उनका नियंत्रण, major insects of paddy and their control. अब कुछ कीट देख लीजिए। पहला है येलो स्टेम बोरर, महत्वपूर्ण कीट है, ठीक है, महत्वपूर्ण ये इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है। यह कीट, यह कीट जो है धान में डेड हार्ट का निर्माण करता है। इसके लिए कार्डप हाइड्रोक्लोराइड ढाई के जी पर हेक्टेयर का यूज करते हैं। धान का हिस्पा कीट, इसका नाम है डिक्लोडिस्पा आर्मीजेरा, साइंटिफिक नेम है, जूलॉजिकल नेम। यह धान की पत्तियों से रस चूसता है। नियंत्रण के लिए क्लोरपाइरीफास 625 एम एल पर हेक्टेयर के हिसाब से यूज करते हैं। गंधी बग, देखिए गंधी बग ये आया हुआ क्वेश्चन है, ध्यान में रखेंगे आप। इसका नाम है लेप्टोकोराइजा वेरिकॉर्निस और एक और इसकी स्पीसीज मिलती हुई है लेप्टोकोराइजा अकुटा, उसको भी ध्यान में रखेंगे। यह धान की बालियों से दुग्धावस्था जो मिल्किंग स्टेज होती है उस पर रस जो है उसको सक कर लेता है, चूस लेता है। इसके लिए मेलाथियान साढ़े सात सौ ग्राम का यूज करते हैं। फिर बीपीएच, इसको बोलते हैं ब्राउन प्लांट हॉपर, धान का भूरा फुदका, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका नाम है नीलोपारवाटा लगेंस, इस यहाँ पे आप करेंगे अंडरलाइन। और इसके कारण धान में ग्रॉसी स्टंट होता है। ये पूछा जाता है ग्रॉसी स्टंट किसके कारण होता है, तो वो आपका बीपीएच ब्राउन प्लांट हॉपर, ठीक है। नियंत्रण के लिए इमिडाक्लोप्राइड यूज करते हैं। धान में गॉल मिज, तो पत्तियां या पत्तियां जो है सिल्वर सूट के समान दिखाई देती हैं। ग्रीन लीफ हॉपर हरा फुदका, ठीक है, हरा पत्ती फुदका बोल सकते हैं। इसका नाम है नेफोडेटिक्स वायरसकैंस, ठीक है, विरसेंस, नेफोडेटिक्स विरसेंस होगा, ठीक है। और यह कीट धान में टुंगरू रोग के लिए तो होता है। देखिए टुंगरू धान में होता है, टुंडू वो गेहूं में होता है, ठीक है। बौनेपन वाली जीन तो डीजी उजीन है, ध्यान में रखेंगे, धान में डीजी उजीन है और गेहूं में नोरिन टेन है, ठीक है। टुंगरू एक विषाणु जनित रोग है, ग्रास हॉपर भी एक कीट है, ठीक है। इसका नाम है हेरियोग्लाइफस बैनियान। टिड्डा ये भी लगता है सिस्टोसेरा ग्रेगेरिया। अब देखिए यहाँ पर ब्लास्ट यानी झोंका, ये कोई कीट नहीं है, एक रोग है और जो पूछा जाता है इसको, देखिए ब्लास्ट यानी झोंका, इसका नाम है पायरिकुलेरिया ओराइजी, ठीक है। अब एक बात मैं बताऊं, अगर आप हिंदी में नाम लिख रहे हैं जो साइंटिफिक नेम, तो वहां पे अंडरलाइन करेंगे। इंग्लिश में अगर लिख रहे हैं तो इसका पहला वर्ड जैसे पायरिकुलिया तो इसमें पी जो कैपिटल से लिखेंगे, ओराइजी में ओ जो है स्मॉल से लिखेंगे, तो ऐसे होता है, नहीं तो वो गलत हो जाएगा। इस रोग को अमीर आदमियों का, देखिए ये पूछा जाता है अमीर आदमियों का रोग किसे कहते हैं, तो वो बोलते हैं ब्लास्ट, इसको बोलते हैं पुअर मैंस डिजीज, ठीक है, अमीर आदमियों का रोग। नियंत्रण के लिए थायराम तीन ग्राम पर किलोग्राम के हिसाब से बीज उपचार कर लेते हैं, सीड ट्रीटमेंट करते हैं। मैनकोजेब दशमलव तीन परसेंट का पानी छिड़काव, जिसको फोलियर ऑक्सीडेशन करते हैं करते हैं। फिर देखिए दूसरा रोग है बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, यानी पत्ती का जीवाणु झुलसा। यहाँ से आपका रोग शुरू होता है ब्लास्ट से, ठीक है, इसके पहले आपका कीट था। तो बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, जैसे नाम में बैक्टीरियल तो बैक्टीरिया के कारण होगा, तो जीवाणु जनित रोग है, उसका नाम है जेंथोमोनास ओराइजी। नियंत्रण के लिए स्ट्रेप्टोसाइक्लिन या बैक्टीरियोमाइसिन का यूज करते हैं। और ब्राउन लीफ स्पॉट, देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें आप चार फाइव स्टार लगाइए, ठीक है, क्योंकि यही बंगाल फेमाइन कॉज किया था। ब्राउन प्लांट हॉपर भूरा पत्ती झुलसा, इसका नाम है हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी, फंगस के कारण होता है ये रोग। और बंगाल का आकार, जिसको बंगाल फेमाइन बोलते हैं, अठारह सौ तिरालीस, सॉरी उन्नीस सौ तिरालीस में आया था, ठीक है। और नियंत्रण के लिए कार्बेंडाजिम और मैनकोजेब। यहाँ पर थोड़ा ये देखिए, बंगाल फेमाइन आया था 1945 में, ठीक है। आयरलैंड फेमाइन जो है वो आपका था अठारह सौ तिरालीस में, ठीक है। अब देखिए पानसुख देख लीजिए, पानसुख तो ये अमोनियम सल्फेट की कमी से होता है, तो ये फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। नियंत्रण के लिए 15 से 20 केजी पर एकड़ के हिसाब से अमोनियम सल्फेट दे देना चाहिए, ठीक है। धान का बकानी रोग, इसका नाम है जिब्रेला फ्यूजिकोराई, फंगस के कारण होता है। और जो आपका धान है, पैडी है, ये एक सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप यानी परपरागित फसल है। उत्पादन इसका देखिए 40 से 45 कुंटल पर हेक्टेयर मिल जाता है। संकर अगर बोए हैं तो ढाई यहाँ पे 50 से 60 कुंटल मिल जाता है। एसआरआई से बुआई किए हैं जिसमें 900 वर्ग मीटर पानी की आवश्यकता होती है, तो उसमें आपका 6 से 60 टन यानी 60 से 70 कुंटल मिलता है। धान की बुआई कोनो ए, को, ए, कोनी वीडर से करते हैं। अब देखिए एक करते हैं क्विक रिवीजन, जितना हमने पढ़ा, कुछ वन लाइनर जो एज इट इज आपको छपे मिले मिलते हैं, ये सिर्फ इंटर एग्रीकल्चर के लिए नहीं, जो वन लाइनर है ये B S C A G, M S C A G तक काम आते हैं। अस धान की बुआई का समय तो अप्रैल मई है। बोरो धान की बुआई का समय नवंबर दिसंबर है। चावल का पुष्पक्रम इन्फ्लोरेसेंस पेनिकल होता है, यही आम का भी होता है। मेनली जो आपके सीरियल क्रॉप्स होते हैं उनका पेनिकल ही होता है, जैसे गेहूं का भी होता है। चावल एक प्रकार का पौधा है तो शॉर्ट डे प्लांट यानी लघु दिवसीय है, मतलब लघु दिवस पौधा है। ध्यान में रखेंगे जो खरीफ है आपके खरीफ वाले वो आपके शॉर्ट डे हैं, और जो आपके रबी वाले हैं वो लॉन्ग डे प्लांट है यानी लॉन्ग डे है, और जो डे न्यूट्रल है वो आपके जायद वाले हैं, फरवरी मार्च वाले। चावल की कॉर्डिनल तापमान तो होता है इसके लिए 30 से 32 डिग्री सेल्सियस। चावल का हलिंग परसेंट पैंसठ होता है, हमने छाछठ बताया, सही है। चावल के फल को कहते हैं कैरियोप्सिस। ये मेनली जो आपका जो सीरियल क्रॉप होता है उसका कैरियोप्सिस होता है। चावल में व्यापक रूप से कौन से नाइट्रोजन उर्वरक का उपयोग किया जाता है, तो अमोनियम सल्फेट का। चावल उगाने के लिए मृदा का इष्ट तापमान तो छः, चार से छः डिग्री सेल्सियस। मैट प्रकार की नर्सरी किस फसल से संबंधित है, तो धान से। बासमती चावल के देखिए यहाँ पर जो बासमती चावल होता है उसका टेस्ट वेट यानी परीक्षण वजन इक्कीस ग्राम होता है, वैसे चावल का आपका पच्चीस ग्राम होता है, ठीक है।
और दुनिया में चावल का अधिकतम निर्यातक थाईलैंड थाईलैंड जो थाईलैंड जो है सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करता है अपने यहाँ। और धान के लिए सिंचाई की सबसे महत्वपूर्ण अवस्था बूटिंग स्टेज है। धान के लिए बायो फर्टिलाइजर तो एजोला काम में लेते हैं। और डेपो विधि से पौधा रोपाई हेतु तैयार हो जाता है ग्यारह से चौदह दिन में, हमने आपको बताया ही। चावल में सबसे प्रमुख खरपतवार कौन सी प्रजाति का है तो वो है आपका इकाइनोकोला स्पीसीज का यहाँ पर है। और धान की सफ़ेद आंख रोग होती है आयरन की कमी के कारण, ठीक है, वही ड्रूपी विकार। और चावल के खेत से निकलने वाली गैस मीथेन यानी मार्स गैस होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान में रखेंगे। चावल में अकोची रोग किस कारण होता है तो ये होता है एच टू एस यानी हाइड्रोजन सल्फाइड की विषाक्तता के कारण, उसकी टॉक्सिसिटी जब हो जाती है। धान की फसल में सबसे ज्यादा नाइट्रोजन की हानि तो नाइट्रिफिकेशन द्वारा होती है, नाइट्रीकरण द्वारा। पेरा तथा उतेरा फसल प्रणाली संबंधित है चावल से। चावल की पर बॉइलिंग किस विटामिन का संरक्षण करती है तो विटामिन बी ट्वेल्व का। धान की डेपोक विधि में बीज रखते हैं तो डेढ़ से तीन के जी हमने आपको बताया ही। धान की एक हेक्टेयर हेतु डेपोक विधि में पौध तैयार करने का क्षेत्र पच्चीस से तीस वर्ग मीटर, ये भी हम आपको बता चुके हैं। चावल का चमत्कार देखिए, भारत का चमत्कारी धान, मिरेकल राइस ऑफ इंडिया, मैंने आपको बताया जया है डॉक्टर शास्त्री निकाला, वर्ल्ड की आपकी I R eight हो जाएगी। चावल में बौनेपन के लिए जिम्मेदार जीन है तो डीजी जीन। ये आपका लगभग बीस में इक्कीस मिनट होने वाले हैं, बीस मिनट होने वाले हैं, वीडियो कंप्लीट होता है। पीडीएफ के लिए आप ज्वाइन करेंगे टेलीग्राम चैनल, आज ही आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। और ट्वेल्थ एग्रीकल्चर और बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर का भी हम वीडियोस अपलोड कर रहे हैं डेली, तो उसको भी आप देखेंगे। इसके पहले व्हीट कल्टीवेशन का आ चुका है, तो टेलीग्राम आप ज्वाइन करेंगे डिस्क्रिप्शन सेक्शन से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, have a nice day, take.